Hi guys, my name is Adnan Khan and welcome back to my YouTube channel. So guys, आज की इस वीडियो में हम स्टार्ट करने वाले हैं क्रिया शरीर के बारे में। क्रिया शरीर मतलब physiology. आज हम physiology स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है। तो physiology में हमें क्या पढ़ना है, सबसे पहली बात, हम जैसे हम AYURVED के AYURVED के बारे में बात कर रहे हैं तो हमें कुछ बेसिक बातें जाननी होंगी स्टार्ट करने से पहले। तो जैसे अगर हम बात करते हैं AYURVED की, AYURVED की बात करें तो AYURVED के अकॉर्डिंग संसार में जितनी भी चीजें हैं, सारी चीजें वो सब पंच महाभौतिक हैं। मतलब वो पांच महाभूतों से बनी है, वो पांच महाभूतों से बनी है। और वो कौन कौन से हैं? पहला आकाश, वायु, अग्नि, जल और पृथ्वी, ठीक है। तो मनुष्य का शरीर भी पंच महाभौतिक है अगर हम बात करते हैं AYURVED के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो और इनके अपने अपने कार्य है, ठीक है। आकाश क्या करता है, वायु क्या करता है, अग्नि, जल, पृथ्वी, ये सब हम आगे पढ़ेंगे। और मैंने इसकी वीडियो Sharir rachna के चैप्टर जो मैंने पहला अध्याय पढ़ा पढ़ाया है शरीर और प्रकम, उसमें भी मैंने अच्छे से समझाया है, आप जाकर वहां पर भी देख सकते हैं, ठीक है। लेकिन हम फिर से स्टार्ट कर रहे हैं बेसिक बातों, क्योंकि AYURVED एक बार समझने समझ में नहीं आती, इसको बार बार रिवाइज करना पड़ेगा जब जाकर आपके दिमाग में जाएगी, ठीक है। तो संसार में जितनी भी चीजें हैं वो सब पंच महाभौतिक है और सबके आकाश, वायु, अग्नि, जल, पृथ्वी के अपने अपने कार्य हैं। आप इनको इसी सीरीज में याद रखना, आकाश, वायु, अग्नि, जल, पृथ्वी। फिर आगे जब आपको इसके हम कोरिलेशन बताएंगे तो आप इजीली उसको समझ सकते हैं, ठीक है ना, इजीली लर्न कर सकते हैं उसको आप। अब इसमें जो दूसरी बात आती है वो है, हमें पढ़ना पड़ेगा AYURVED में दोषों के बारे में, ठीक है। अब ये दोष क्या होता है, क्या होते हैं? दोष बेसिकली हमारे शरीर को धारण करते हैं जब साम्य अवस्था में होते हैं, तो फिर इनको दोष क्यों कहा गया? क्योंकि दोष तो एक तरीके से बुरी चीज हुई ना। लेकिन जब ये अपनी स्टेट से ज्यादा या कम हो जाते हैं, या तो ये ज्यादा हो जाते हैं अपनी स्टेट से या फिर कम हो जाते हैं, तो ये हमारे शरीर में डिजीज उत्पन्न करते हैं, यानी कि डिजीज को बोलता है AYURVED में व्याधि। तो ये हमारी शरीर में व्याधि उत्पन्न करते हैं, इसलिए इनको दोष बोला गया है, ठीक है। एक चीज हम पढ़ेंगे AYURVED में धातु। अब धातु क्या होता है? धातु AYURVED के हिसाब से देखें तो ये कोई एलिमेंट नहीं है, हम इसको एलिमेंट नहीं कहेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो धातु क्या है? धातु है जो शरीर को धारण करता है, उसको धातु बोला गया है। और धातु सात प्रकार के होते हैं, रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र, इनके भी अपने अपने फंक्शंस हैं। इसके बारे में भी हम क्रिया शरीर में एक एक चैप्टर है, रस के ऊपर, रक्त के ऊपर, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र के ऊपर, ये भी हम इजीली लर्न कर लेंगे। बस आप ध्यान से समझते रहिए। अभी स्टार्टिंग है, थोड़ा प्रॉब्लम होती है समझने में, लेकिन सब कुछ समझ में आ जाएगा, आप सिर्फ समझते रहिए, ठीक है ना। तो हमने क्या पढ़ा AYURVED में? सबसे पहले पांच महाभूत होते हैं AYURVED में। संसार में जितनी भी चीजें चीजें हैं वो सब पंच महाभौतिक है अकॉर्डिंग टू AYURVED, ठीक ठीक है। अब शरीर की बात करें तो शरीर के अंदर दोष होते हैं, ठीक है ना। दोष कौन कौन से होते हैं यही पढ़ेंगे हम। धातु होती हैं, धातु कौन सी होती हैं? रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र, जो शरीर को धारण करे वो धातु होता है, ठीक है। तीसरी चीज आती है इसके अंदर मल। अब ये मल क्या होता है? तो मल होता है एक्सक्रीटरी वेस्ट, एक्सक्रीटरी वेस्ट। और मल तीन है अकॉर्डिंग टू AYURVED. पहला मूत्र, जिसको हम बोलते हैं यूरिन। दूसरा आता है इसके अंदर पुरीष, जो होता है स्टूल। और तीसरा आता है स्वेद, यानी कि स्वेट, पसीना, ठीक है ना। तो दोष, धातु और मल ये हमारे शरीर के अंदर होते हैं, हमारे शरीर को धारण करते हैं। लेकिन दोष को हमने क्यों नहीं कहा कि दोष भी हमारे शरीर को धारण करता है, लेकिन कब करता है? जब ये इक्विलिब्रियम स्टेट या फिर साम्यावस्था में रहे। जब ये ज्यादा या कम हो जाएगा तो हमारे शरीर के अंदर व्याधि को उत्पन्न करेगा। व्याधि मतलब डिजीज को उत्पन्न करेगा, इसलिए हमने दोषों को धातु नहीं बोला गया, ठीक है ना। अब हम स्टार्ट करते हैं पहला अध्याय जिसका नाम है शरीर। तो सबसे पहले इस चैप्टर में हम स्टार्ट करेंगे शरीर शब्द की व्याख्या। अब शरीर शब्द की व्याख्या का क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है शरीर शब्द की एक्सप्लेनेशन। व्याख्या का मतलब होता है एक्सप्लेनेशन कर रहे हैं, ठीक है। अब जैसे हम AYURVED पढ़ रहे हैं तो AYURVED के अंदर हमें श्लोक्स लर्न करने हैं। सारे श्लोक्स हमें लर्न नहीं करने हैं, कुछ श्लोक्स के हमें एक्सप्लेनेशन आना चाहिए, मतलब उनका मीनिंग पता होना चाहिए क्या है, लेकिन कुछ श्लोक हमें लर्न भी करने हैं इसके अंदर, ठीक है। तो ये इसका पहला श्लोक है इस इस चैप्टर का, जो है तत्र शरीरम नाम चेतनाधिष्ठान भूतम पंच महाभूत विकार समुदायक्तम संयोगवाही, ठीक है। स्टार्टिंग में बहुत डिफिकल्ट होता है इसको लर्न करना, लेकिन इजीली लर्न हो जाता है जब हम याद करो याद करोगे आप। तो ये क्या है, इंपॉर्टेंट श्लोक है, इसको आपको याद करना है, ठीक है। तो ये यहाँ पर लिखा होता है रेफरेंस कि ये श्लोक कहाँ से लिया गया है। पहले वर्ड जो होता है वो होता है संहिता का, यानी कि चे लिखा है, इसका मतलब ये है चरक संहिता से लिया गया है, चरक संहिता, ठीक है। दूसरा होता है स्थान, कौन से स्थान का है? शारीर स्थान का, शारीर स्थान, ठीक है। उसके बाद लिखा है सिक्स ऑब्लिक फोर, जो पहला डिजिट है, पहले डिजिट का मतलब है चैप्टर नंबर, चैप्टर नंबर, और अगले डिजिट का नंबर होता है श्लोक नंबर, ठीक है। तो ये चरक संहिता शारीर स्थान का सिक्स चैप्टर का फोर्थ श्लोक है, ठीक है। अब हम समझते हैं इसका मीनिंग क्या है। तो इसका मीनिंग है तत्र शरीरम नाम, शरीर को हम नाम तब देंगे जब चेतना अधिष्ठान भूतम पंच महाभूत विकार, मतलब जब चेतना का आश्रय, मतलब चेतना के घर में पंच महाभूत का संयोग होने पर, संयोग होने पर उसको शरीर नाम देते हैं, ठीक है ना। इसका मतलब क्या है, जब जो है चेतना, जिसको चेतना का मतलब है यहाँ पर आत्मा, ठीक है, आत्मा और पंच महाभूत विकारों का संयोग को हम शरीर नाम देते हैं, ठीक है। अब जो ये शरीर होता है ये संयोगवाही है, देखो यहाँ लिखा ना ये संयोगवाही। संयोगवाही का क्या मतलब है अभी मैं बताता हूँ आपको। जैसे हमने बात करी थी दोष के बारे में, धातु के बारे में और मल के बारे में। अगर ये सम रहेंगे, मतलब इक्विलिब्रियम, इक्विलिब्रियम कह सकते हैं, मतलब अगर ये अपनी नॉर्मल स्टेट में रहेंगे जितना इनको रहना चाहिए तो हमारा शरीर स्वस्थ रहेगा और तब उसको हम शरीर नाम देंगे, ठीक है ना। इस श्लोक का मतलब है, जैसे दोबारा से समझते हैं एक, एक बार हम, शरीर नाम जब देंगे जब आत्मा तथा पंच महाभूत विकारों का संयोग होगा तब उसको हम शरीर नाम देंगे, ठीक है ना। अब ये दोष धातु मल जो होते हैं ये भी पंच महाभूत से बने हैं, क्योंकि संसार में जितनी भी चीजें बनी है वो सब पंच महाभौतिक हैं, ठीक है ना। तो कौन से कौन कितने किस किस प्रकार के दोष होते हैं, धातु होते हैं, मल होते हैं और उनका क्या रिलेशन है महाभूतों से, वो हम इसके नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे। नेक्स्ट चैप्टर पूरा इनका को रिलेशन ही है, ठीक है ना। इसमें सिर्फ हम जानते हैं कि दोष कौन कौन से होते हैं, धातु और मल क्या क्या होते हैं, ठीक है ना। तो अगर हम बात करते हैं दोष की, अगर हम यहाँ पर बात करें दोष की, तो दोष दो प्रकार के होते हैं, ठीक है। एक शारीरिक दोष और एक होता है मानसिक दोष, ठीक है। शारीरिक दोष तीन टाइप के होते हैं, वात, पित्त और कफ। ये कफ खांसी वाला कफ नहीं है, ये दोष है, ठीक है ना। ये क्या होते हैं अब आपको समझ में आ जाएगा। मानसिक दोष दो टाइप के होते हैं, एक होता है रज और एक होता है तम, ठीक है। जो हमारा मेन टारगेट है वो है शारीरिक दोष पर, ठीक है। हम पढ़ेंगे वात पित्त कफ के बारे में और इसी को हम बोल देते हैं त्रिदोष, ये आपने नाम सुना होगा त्रिदोष, इसके ऊपर पूरी त्रिदोष थ्योरी भी है। तो ये सब कुछ है, हम इसमें बात करेंगे सिर्फ और सिर्फ त्रिदोष के बारे में। अगर वात पित्त कफ अपने स्टेट में रहते हैं, समय अवस्था में रहते हैं, तो फिर ये हमारे शरीर को धारण करते हैं। लेकिन अगर ये इंक्रीज या डिक्रीज हो जाते हैं अपने नॉर्मल स्टेट से, तो ये हमारे शरीर के अंदर डिजीज को डिजीज को उत्पन्न करते हैं, यानी कि व्याधि को उत्पन्न करते हैं, ठीक है ना। तो इनका रिलेशन क्या होगा महाभूत से, इसका रिलेशन क्या होगा महाभूत से, इसका क्या होगा महाभूत से, ये सब हम पढ़ेंगे। अब हम आगे चलते हैं। तो आचार्य सुश्रुत का एक श्लोक आता है इसके अंदर। आचार्य सुश्रुत कहते हैं, दोष धातु मल मूलम ही शरीरम, ठीक है। श्लोक को हमेशा डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर क्लोज करते हैं। तो इसका मतलब है दोष धातु और मल पंच महाभौतिक पंच महाभूतों के मेल से मिलकर बना है और शरीर को धारण करता है और इसी से ही हमारा शरीर बना है, ठीक है। तो ये कहते हैं आचार्य सुश्रुत, आचार्य सुश्रुत, ठीक है। अब अब इसमें हम आगे चलते हैं। तो आचार्य सुश्रुत का श्लोक आता है शारीर स्थान का, उसमें क्या लिखा है, शुक्र शोणितम गर्भाशय आत्म प्रकृति विकार समुचित गर्भ इत्युचित है, ठीक है ना। पहले इतने को समझते हैं हम, ये क्या है। ये श्लोक मैंने Sharir rachna में, शरीरोपक्रम में भी समझाया था, लेकिन एक बार फिर से समझा रहा हूँ, ठीक है। इसका मतलब है जब शुक्र यानी कि मैन का स्पर्म, शोणितम मतलब होता है फीमेल का ओवम, ठीक है। शुक्र शोणितम गर्भाशय, इसका मतलब यह है कि गर्भाशय का मतलब होता है यूट्रस। इसका मतलब है जब मैन का स्पर्म और फीमेल का ओवम यूट्रस में फ्यूज होते हैं, उसके बाद गर्भाशय आत्मा आत्मा प्रकृति विकार, उसके अंदर आत्मा प्रकृति और विकार जब आ जाते हैं तब उसको गर्भ नाम से हम जानते हैं, ठीक है ना। उसके बाद क्या होता है, तम चेतना वस्ती वस्तिम, इसका मतलब क्या होता है कि जो चेतना उसके अंदर आ जाती है, उसके बाद वायु विभाजती। अब यहाँ पर पंच महाभूत के कार्य आ गए, ठीक है। मैंने समझाया था ना कि पंच महाभूत के कार्य हम आगे पढ़ेंगे तो वो यहाँ पर आएंगे। वायु विभाजती, तेज एवं पचती, आप क्लेदंती, पृथ्वी संहति, आकाश विद्वती एवं विदधति। इसका क्या मतलब होता है वो समझते हैं हम, ठीक है। तो इसमें जैसे कि पंच महाभूत के कार्य बताए गए हैं, तो पहला कौन सा होता है, मैंने बताया था आपको, आकाश, ठीक है। आप इसी सीरीज से याद रखना। आकाश के बाद आता है वायु, अग्नि, जल और फिर पृथ्वी, ठीक है। तो आकाश का क्या कार्य है? आकाश का कार्य है कि रिक्त स्थान को बनाना, रिक्त स्थान। हाँ, अगर हम मॉडर्न से रिलेट करें इसको तो कैविटी, जैसे स्टमक के अंदर कैविटी होती है, इस तरीके से रिक्त स्थान को बनाना ये किसका काम होता है? आकाश का काम होता है, ठीक है। अब इसके अंदर क्या लिखा था? वायु विभजति। वायु विभजति का क्या मतलब होता है? वायु विभाजन करती है, विभाजन करती है। विभाजन मतलब डिफ्रेंशिएशन, एक सेल को दूसरे सेल से डिफ्रेंशिएट करना, ठीक है, डिफ्रेंशिएशन, ठीक है। ये किसका कार्य है? वायु का कार्य है। अब इसमें अगला क्या लिखा था? आ, तेज एवं पचती, यानी कि तेज मतलब क्या होता है? अग्नि होता है। अग्नि का काम क्या होता है? पचाने का, ठीक है, पचती, या फिर इसको हम बोल सकते हैं डाइजेशन। ओके, अब इसमें अगला आता है जल। जल मतलब वाटर। तो इसमें लिखा था आप क्लेदंती, आपका मतलब होता है जल, क्लेदंती, क्लेदयंती, इसका मतलब हम रिलेट कर सकते हैं मॉडर्न से म्यूकस से, चिपचिपा पदार्थ का फॉर्मेशन करना, ठीक है। अब इसमें लिखा था पृथ्वी संहति, संहति, इसका मतलब क्या होता है? सॉलिडनेस, सॉलिडनेस प्रोवाइड करवाना, ठीक है, शरीर को सॉलिडनेस प्रोवाइड करवाना, ठीक है ना। ये सब महाभूत के कार्य हो गए हमारी बॉडी के अंदर क्या क्या करते हैं। ओके, अब हम एक बार दोबारा देखते हैं श्लोक को। इसमें लिखा है शुक्र शोणितम गर्भाशय आत्म प्रकृति विकार समूर्छित गर्भ इत्युच्यते तम चेतना वस्तिम वायु विभजति तेज एनम पचति आप क्लेदंती पृथ्वी संहति आकाश विवधरती, है ना। इसका मतलब हमने क्या पढ़ा? जब शुक्र शोणितम का गर्भाशय में फ्यूजन होता है, उसके अंदर आत्मा प्रकृति विकार आते हैं, तब उसको हम गर्भ नाम देते हैं। फिर उसके अंदर चेतना आती है, फिर उसके अंदर वायु से विभाजन होता है, डिफ्रेंसिएशन। तेज यानी कि अग्नि, अग्नि से पचती यानी कि डाइजेशन होता है, आप क्लेदंती यानी कि वाटर से क्या होता है, म्यूकस का फॉर्मेशन, पृथ्वी सनंती यानी कि सॉलिडनेस प्रोवाइड करवाती है पृथ्वी महाभूत, आकाश से क्या होता है, रिक्त स्थान का फॉर्मेशन होता है यानी कि कैविटी का फॉर्मेशन होता है, ठीक है ना। उसके बाद क्या होता है, स यदा हस्त पात जिह्वा घ्रण कर्ण, मतलब इसका मतलब क्या है, इसके अंदर हैंड्स, लेग, हस्त का मतलब होता है हाथ, पाद का मतलब होता है पैर, जिह्वा का मतलब होता है टंग, तो इन सब का फॉर्मेशन हो जाता है। जब इन सब का फॉर्मेशन हो जाता है हमारे बॉडी में, तब उसको हम शरीर नाम देते हैं, ठीक है। तो ये श्लोक था आचार्य सुश्रुत शारीर स्थान का, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट श्लोक है, इसका हमें पूरा मीनिंग आना चाहिए, ठीक है ना।
सो गाइस, आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। इसकी नेक्स्ट वीडियो में हम बात करने वाले हैं शरीर के पर्याय के बारे में, ठीक है। सो गाइस, अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और इस वीडियो को शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे मैं नेक्स्ट वीडियो डालूँ तो उसका आपको नोटिफिकेशन ईजिली मिल जाए। Okay guys, thank you.